बॉलुट के परफेक्शनिस्ट आमिर खान अपनी आक्टिंग से सभी को दिवाना कर देते हैं उनकी फिल्म दंगल ने बॉक्स ओफिस पर दाबर तोड कमाई की थी लेकिन अब फिर से आमिर अपनी अपकमिंग फिल्म सीक्रेट सुपरस्टार लेकर आने वाले हैं जी हाँ इस फिल्म का पोस्टर रिलीज हो चुका है आमिर ने अपने ट्वीटर अकाउंट पर इस फिल्म का पोस्टर डाला है अगर आप इस फिल्म का पोस्टर देखेंगे तो एक बच्ची अपनी पीट दिखाती खड़ी है और म्यूजिक पर बेस्ट इस फिल्म की टैगलाइन है ड्रीम देखना तो बेसिक होता है वैसे आपको बता दे इस फिल्म को डारेक्ट अद्विन चंदन कर रहे है और प्रोड्यूस खुद आमिर खान ने की है ये फिल्म एक बच्ची की कहानी है जिसका किरदार जारा वसीम निभाएंगी इस फिल्म में जारा एक सिंगर बनना चाहती है और अपने ड्रीम्स को पूरा करना चाहती है इस पोस्टर से पहले इस फिल्म का टीजर लॉंच हो चुका है और दो अगस्ट को इसका ट्रेलर भी रिलीस कर दिया जाएगा खबरों की माने तो ये फिल्म रोहिच शेटी की फिल्म कोलमा लगेन के साथ क्लैश हो सकती है वेल जायरा और आमिर पहले भी फिल्म दंगल में काम कर चुके है और फिल्म सुपर हिट गई थी अब देखना ये होगा क्या ये जोडी फिर से अपना जादू बिखेर पाती है या नहीं न्यूज एक्स्प्रेस की रिपोर्ट